हेलो फ्रेंड, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं designer baju. तो ये हम बनाएँगे रुमाल कट पफ स्लीव्स बाजू, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कपड़ा लिया है, तो ये चौकोर कपड़ा लिया है हमने, ठीक है। यहाँ से नापेंगे, देखिए सत्रह इंच है और इधर से भी हमारा सत्रह इंच है। तो यहाँ पर हमने चौकोर पीस ले लिया है और ये दो पट्टी, हमें इसमें से दो पट्टी बनानी है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमने लिया है पंद्रह इंच और इस तरीके से चौड़ाई ली है हमने छह इंच। आप इस कपड़े को कम या ज्यादा कर सकती हैं। तो यहाँ पर इस चौकोर पीस को हमें इस तरीके से ऑरेंज में करके रखना है, ठीक है। इस तरीके से कॉर्नर से कॉर्नर अच्छे से मिला के रख लेना है। एक बार फिर इस तरीके से फोल्ड करना है, बिल्कुल बराबर, ठीक है। अब यहाँ से हमें मार्क करना है एक इंच पर, तो यहाँ पर नाप लेंगे एक इंच इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ से हमें कपड़ा कट नहीं करना है, सिर्फ सीधा करना है। जो थोड़ा सा नीचा ऊंचा है उसे सीधा करेंगे। तो यहाँ से ये देखिए हमने कपड़े को वैसे अलग नहीं किया है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा शेप अच्छे से कट की है। और यहाँ पर कट लगा लेना है बिल्कुल बीच सेंटर में, ठीक है। इस नोक को हमने कट कर लिया है और एक कट यहाँ पर भी लगाना है हमको बीच सेंटर में, ठीक है। इस तरीके से दोनों बाजू एक साथ कट कर रहे हैं। अब यहाँ से बीच सेंटर से इसे कट करना है। तो यहाँ से इसे अलग कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इन दोनों बाजू की कटिंग हो चुकी है। अब इस पट्टी को हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। तो इस पट्टी की जो चौड़ाई है वो तीन इंच हो जाएगी दोनों बाजू के लिए है, और लंबाई पंद्रह इंच ही रहेगी, ठीक है। ये दोनों पट्टियां हो चुकी हैं। इनमें भी हमें बीच सेंटर में कट लगाना है इस तरीके से, ठीक है। दोनों में कट लगा लेंगे। तो यहाँ पर दोनों पट्टियों में हमने कट लगा लिया है। अब यहाँ पर इस तरीके से रखना है, तो बीच सेंटर में कट को कट से मिलाना है, ठीक है। यहाँ पर तो यहाँ से इसे पट्टी को हमने नीचे की तरफ़ रखा है और बाजू को ऊपर रखा है। तो यहाँ पर हमें प्लेट लेनी है तो बीस सेंटर से बीस सेंटर को मिला के रखेंगे, पिन अप कर लेंगे और ये जो इधर कपड़ा है इसकी प्लेट लगाएँगे। तो इनका डायरेक्शन हमने अपनी तरफ़ किया है, पिन को निकाल देंगे। अब यहाँ से हमें प्लेटों का डायरेक्शन चेंज करना है तो ये अब बाहर की साइड करेंगे इस तरीके से, ठीक है। आधे कपड़े की प्लेटें हमने अपनी तरफ़ डायरेक्शन किया है और आधे की बाहर की साइड, दोनों का डायरेक्शन एक साथ कर देंगे। इस तरीके की बाजू बहुत ही अच्छी लगती है और बहुत आसानी से बन जाती है। तो इस पर सीधी सिलाई लगा लेंगे। अब यहाँ पर देखिए इसे इस तरीके से पलटेंगे और पहला फोल्ड हाफ़ इंच पे लेंगे और इस तरीके से सिलाई को अंदर की तरफ़ करते हुए इस पर सीधी सिलाई लगानी है। अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएँ ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। कमेंट में बताएँ कि आपको ये बाजू कैसी लगी है। मैंने उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर फिर भी समझने में कोई दिक्कत है तो प्लीज़ कमेंट में बताएँ। तो यहाँ पर इसी तरीके से इस सिलाई को पूरा लगा लेना है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा लिया है, ठीक है। धागे को कट कर लेना है और इस तरीके से इसे फोल्ड करना है बीच से। अब यहाँ से नापना है, अगर आपने आर्म होल्स लिए हैं सेवन इंच तो यहाँ पर लें फाइव इंच, अगर एट इंच लिए हैं तो लें सिक्स इंच, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ फाइव इंच, पाँच इंच पर पिन लगा लेंगे। तो ये पिन हमें एक कपड़े में लगानी है, ठीक है। दूसरी तरफ़ दूसरी पिन लगानी है।
तो अब इसके बीच से हमें प्लेटें डालनी है। इस तरीके से आएगी। तो सबसे पहले यहाँ से हमें प्लेटें डालना है, जहाँ पर हमने पिन लगाई हुई है। और प्लेट हम करीब एक एक इंच चौड़ी लगा रहे हैं। और ये बीस सेंटर का जो कट है, वहाँ तक प्लेटें लगानी है। तो जैसा कि हमने पहले डायरेक्शन अपनी तरफ़ किया था और फिर बाहर की तरफ़ किया है प्लेटों का, सेम इसी तरीके से यहाँ पर लगानी है। तो ये प्लेट भी हमें वहीं तक लगानी है जहाँ तक हमारी पिन लगी हुई है, ठीक है? पिन को निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसकी प्लेटें लग चुकी हैं। इस तरीके से ये बहुत अच्छे से प्लेट फूली फूली बहुत अच्छी लगती है, ठीक है? तो यहाँ पर देखिए इसको नाप लेंगे। तो देखिए यहाँ से इस तरीके से रखेंगे तो ये नौ इंच है हमारा, ठीक है? जब हम आठ इंच के आर्म होल्स कट करते हैं तो वो नौ इंच आते हैं घुमा के जब राउंडली इंच टेप को लेते हैं। तो इसमें हमें जॉइंट करना है। तो आप इसे किसी भी kurti या blouse वगैरह में कट कर सिल सकती हैं इस तरीके से। तो हमने एक सिंपल कपड़ा कट किया हुआ है उस पर आर्म होल्स। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से ये जॉइंट करना है। तो इसे बीच सेंटर जहाँ पर हमारे तीरा की सिलाई आती है वहाँ से शुरू करना है और जो प्लेटों में हमने कट लगाया हुआ है बीच सेंटर में उसको रख के तो यहाँ से इसे सिलेंगे। तो यहाँ से देखिए ये जॉइंट हो गया है। अब हमें दूसरी तरफ़ से भी इसी तरीके से सिलना है। तो यहाँ से भी देखिए इसको हमने पूरा सिल लिया है। अब इसे यहाँ से फिटिंग करेंगे इसकी, ठीक है? इस तरीके से इसका लुक बहुत ही अच्छा आया है। जितनी फिटिंग आप पहनते हैं, उस हिसाब से इसकी फिटिंग करें।
तो यहाँ पर नाप लेंगे। तो हमें ये रखनी है छः इंच। आपकी जितना भी बॉटम हो बाजू का उतना रखें और इसमें सिलाई लगा दें। तो ये किस तरीके से बनाई है हमने आपको बता दिया है। इसका लुक बहुत ही प्यारा आया है। एक बार रख के दिखा देंगे, सीधा करेंगे। सेम तरीके से दूसरी वाली बाजू बना लेंगे। तो देखिए कितनी अच्छी बाजू का लुक आया है। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू.